नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जोतिष दिशास सत्तिकी राह में मैं हूँ आपके साथ आपका इश्टो फ्रेंड संतोशी बढ़ चुके हैं आगे की तरफ अब आप लोग जो भी हमारे स्थाई सदस्य हैं पश्चमेश्वर शनिधाम के अपने अपने छेत्रों में जी जान से लग जाएं शनिधेव के लिए और अपने लिए अब आप लोगों के कंधों पर इतने बड़े प्रकल्प का भार आ चुका हैं पेडियां सुरक्षित कर दूँगा इसकी गारंटी है अपने छेत्र में अपने अपने लोगों को आप लोग बस जिस तरह से कारे समझाया गया है उस तरह से कारे करते हुए कदम बढ़ा दीजिए आशा करते हैं कि आप लोगों ने बनारस में परमानंद का अनभो लिया होगा और उसी जिस उट्साह से आपने हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाने का कारे किया है उसी उट्साह से अब आप बिना रुके कदम बढ़ाते रहेंगे हम और हमारी पूरी टीम आप सब के साथ हर कदम पर लगी हुई है किसी भी तरह की दिक्कत परेशानी में हम आपके साथ खड़े हुए है बस अब चलना है, चलते रहना है और पहुँचना है चली आगे बढ़ते हैं आज के जोतिश का कारिक्रम आरम करते हैं और आप हमसे बनारस में मुलाकात करना चाहें तो कुणले दिखाने के लिए मिल सकते हैं नंबर आपके सामने चली रहा है 9910291850 पर वार्टसप कर दीजिएगा बनारस अपाइनमेंट लिग करके बढ़ते हैं कि आज का सुरुवात करते हैं जोतिश दिशा की सबसे पहले आज का पंचाग जेश्ठ शुक्ल प्रतिपदा चंद्रमा विक राशी में नक्षत राज का रोही रहेगा सुबह 10 बजे तक इसके बाद अम्रेग शीर्ष योग रहेगा धृती तदमस्वार दिनांकी कतिस मई दिन मंगलवार दोपहर 3 से 4 राहुकाल रहता है और दोपहर 12 से 1,5 गुलिक काल रहता है राहुकाल में नए और शुब काम के लिए सास्त्र मना करते हैं गुलिक काल करवा देता है चल्दी से जान लेते हैं आज का शुबह और सबसे पोजिटिव भविश्यवानी राशीफर मेश्टाशी पढ़ाई तो आज बहुत अच्छी आप करने वाले हैं रुके कार्यों को गति दे दे के ब्यापार में किसी तरह की परिशानी नहीं है प्राइवेट सिक्टर वालों के लिए आज कुछ अच्छा करने की चाह पूरी कर लेंगे सरकारी छेतर में वाहन का सुख है, मकान का सुख है प्रोफेस्नल लाइफ में बड़े काम का प्रोजेक्ट आपकी तरफ आकरशित हो गया है दामपत्य जीवन में बच्चों के साथ अच्छा समय वीतेगा और लव लाइफ के लिए बिवाह की परिचर्चा को एक नया आयाम दिया जा सकता है स्वास्त के मसले पर देखा जाए तो आँखों से पानी आना और दांत की तकलीफ आज कुछ हो सकती है प्रियोग के तोर पर मगवाल मिश्रू का ध्यान करके हल्दी का तिलक कंठ पे लगाना शुब होगा क्या नहीं करना है आज किसी को अपने राज नहीं बताने है औरेंज गलर शुब है सत्तर प्रत्षत का भाग आपके साथ है ब्रिशब राश इकत्यस मई मंगलवार सबसे पोजिटिव भविश्यवाणी पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप सिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी सिक्षा का अस्तर बड़ा होगा ब्यापार अच्छा चलेगा रुके काम बन जाएंगे परिशानियों से बाहर निकलेंगे प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनकूल है आज का दिन आपको नई नोगरी की संभावनाओं को भी दिखा रहा है सरकारी छेत्र में उपलबधियां आती जाएंगी बहुत प्रशन रहेंगे प्रफेस्नल लाइफ के लिए वाहन का सुख दिखता है नया काम मिल सकता है तामपत्य जीवन अच्छा है बच्चों के साथ कहीं घुमने टहलने का कारक्रम बनेगा स्वास्थ के मामले में और लव लाइफ लव लाइफ के लिए आज ने प्रफोजल पर विचार सोच समझ कर करिएगा स्वास्थ अच्छा रहेगा किसी तरह की दिक्कत नहीं है आज क्या प्रियोग करना चाहिए ब्रिशव राशी बालों को किसी जरूरत मंद को आज कुछ खाने के लिए देना शुब होगा क्या नहीं करना है अपने राज किसी को बताने नहीं है सफेद रंगी शुबता है ठावन प्रिशत का भाग आपके साथ है मिथुन राशी बहुत शुब दिन रहेगा किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे सिक्षा में सुधार होगा ब्यापार अच्छा चलेगा रुके काम बन जाएगे आज का दिन प्राइविट सेक्टर वालों को वाहन का सुभ दे रहा है किसी मित्र की मदद से नहीं नौगरी की संभावनाएं भी बनती है आज सरकारी छेत्र में उपलब्धियों का फेहरिस्त लंबी होने जा रही है बहुत अच्छी उपलब्धी अर्जित करेंगे प्रफेस्नल लाइफ के लिए आज सोच समझ कर निर्ड़ा लेना है रुके धन की प्राप्ती होगी वहान का सुख मिलेगा दामपत्य जीवन अच्छा है पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा सपोर्ड प्राप्त करेंगे लव लाइफ में किसी तरह की रुकावट परेशानी नहीं है किसी भी तरह से आप आज स्थाइत्त को प्राप्त करेंगे अपने प्रेव जीवन में स्वास्त के मामले में देखा जाए तो कमरदर्द, घुटना और आख की तकलीफ हो सकती है क्या उपाय करना चाहिए भगवान सिरिशिव शंभूग को याद करके मस्तक पर भश्म का तिलक लगा लिजेगा क्या नहीं करना है आज अपने राज बताने नहीं है और लंबी आत्रा नहीं करनी है नीरारंग शुभ है पचास प्रतिशत का भाग्या है करक राशी दिनांग के कतिस मई दिन मंगल बार सबसे पॉज्टिव भविश्वानी पढ़ाई के लिए अच्छा समय है शुख्षा में सुधार होगा किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी ब्यापार बहुत अच्छा चलेगा रुके काम बन जाएंगे बिजनस में आज कदम बढ़ा सकते हैं प्राइविट सिक्टर के लिए अनुकूलता है चिंताओं से मुक्ति है अवसर के लिए शुखता मिलेगी सरकारी छेत्राप पर आज महरवान है गौवर्मेंट सिक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी दामपत्य जीमन बहुत अच्छा है पत्मी के साथ बहुत अच्छा समय भी देगा आज ससुलाल से भी रिस्ता मधुर हो जाएगा अगर कल तक का विवाद था कुछ तो आज उसको सौट आउट कर सकते हैं प्रोफेशनल लाइफ में आज वाहन का सुक मिल रहा है कहीं घुमने टहलने का कारकम बनेगा महिला मित्र की मदद से कुछ विशेश लाभ अरुजित करेंगे प्रोफेशनल लाइफ में लव लाइफ यहाँ पर परिस्ततियां आपके पक्ष में हैं किसी तरह की चिंता की आवश्यक्ता नहीं है रुके काम आपके बन जाएंगे स्वास्त के मामले में देखा जाए तो करकराशी वालों को आज जुखाम खासे की शिकायत रहेगी और थोड़ा बहुत सोलजर्स में भी पेन हो सकता है क्या प्रियोग करना चाहिए अगर आपकी राशी करक है किसी बुजर्ग को कुछ आज खाने के लिए दे दीजेगा और क्या नहीं करना है आज अपने राज अजनभी से शेयर मत करिएगा प्लस किसी भी विवाद को जगड़े में कनवर्ट ना होने दीजेगा शुबरंग बादामी भाग्यपत से सत्तावन 31 मई सेंगराशी सबसे पॉजटिब भविश्यवाणी पढ़ाई के लिए अनकूल समय है सिक्षा की स्थिती सुधर रही है किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी व्यापार अच्छा चलेगा रुके काम बन जाएंगे परिशानियों से बाहर निकलेंगे प्राइबिट सेक्टर आपके लिए बहुत अनकूल है हर प्रकार की शुबता बनी रहेगी कुछ अच्छा करने की चाह पोरी होगी सरकारी छेत्र की स्थिती सुधर रही है धन की स्थिती अच्छी हो रही है आज कलीक्स के साथ कहीं बेहतर समय भी देगा प्रफिशनल लाइब शुब रहेगा काम में बरकत होगी आज रुके धन की प्राब्ती होगी दामपत्य जीवन बहुत अच्छा है पत्नी पती के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा एक दुस्रे को सपोर्ड करेंगे स्वास्त के मामले में घुटना कमरदर्द और लीवर की प्राब्लम हो सकती है प्रियोग क्या करना चाहिए आज आज के दिन सिंग राशी वालों को लाल चंदन का तिलक कंठ पे लगाना है क्या नहीं करना है किसी को चैलेंज नहीं करना है भूरा रंग शुभ है उनसेट प्रत्शत का भाग्य है 31 माई कन्या राशी पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी सिक्षा में हर प्रकार की शुभता है हर प्रकार से शुभ रहेगा सब कुछ बहुत बढ़ा करेगी ब्यापार अच्छा है बिजनस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनकूल है चिंताओं से मुक्ति देगा लाव के बड़े अवसर देगा सरकारी छेत्र आपके लिए बहुत शुभ इस्थिति में है गौर्णमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा करने की चाह पूरी कर रहा है दाबपत्य जीवन अनकूल रहेगा पति-पत्नी के बीच शुभता बनी रहेगी किसी तरह से आप आगे बढ़ेंगे प्रफेस्नल लाइफ में दिवेश का लाव दिखेगा आज कोई बड़ा काम आप तक पहुँच रहा है लव लाइफ को लेकर कि आप जितना सजग हैं उतना ही आज आपके लिए शुभ रहेगा पत्नी-पत्नी के बीच जैसे दाबपत्य जीवन में अच्छा था आज करने राशी वालों को किसी जरूरत मंद को मौसमी फल दे देना है क्या नहीं करना है आज आज किसी बात पर चिंता नहीं करना है शुभ रंग आपके लिए पीला भाग की प्रत्षत 61 एकसेट तुला राशी समय बहुत अनकूल है पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप शुक्षा में हर कदम पर सुधार होगा व्यापार अच्छा चलेगा रुके काम बन जाएंगे परिशानियों से बाहर निकलेंगे प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है चिंताओं से मुक्ति देगा सरकारी छेतर किसी विशेश परिश्थति में आपके साथ जुड़ा रहेगा प्रोफेस्नल लाइफ में आज बड़े प्रोजेक्ट की तरफ इशारे मिलते हैं कोई मित्र मदद करके आपको अच्छा प्रोजेक्ट दिलाएगा सरकारी छेतर, प्रोफेस्नल लाइफ और अब दामपत्य जीवन तुला राशी के लिए मैरिड लाइफ में आज करो मरो किस्तिती रहेगी थोड़ा सा संग्यमित रह करके सकरात्मक भविशेवाली है भईया तो जितना संग्यमित रह करके आज रिष्टे को समझोने के प्रियास करेंगे उतना ही आपके लिए बहतर होगा लव लाइफ आपके लिए बहुत अनकूल है, किसी तरह की चिंता परिशानी नहीं होगी स्वास्त के मामले में पेट और किटनी की समस्या दिखाई देती है क्या प्रियोग करना चाहिए तुला राशी वालों को ओम शम्शनिश्चराय नमह शनिदेव की इस विशेश मंत्र का जाप आप कर लीजेगा, क्या नहीं करना है दूसरों से उम्मीद नहीं करना है शुबरंग काला भाग्य प्रत्षट सत्तावन ब्रिश्चिक राशी बहुत कुछ आपके अनुसार चल रहा है पढ़ाई आपके लिए शुब होगी सिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी ब्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे प्राइबेट सेक्टर आपके लिए बहुत अन्कूल है चिंताओं से मुक्ति देगा सरकारी छेतर आपके लिए कुछ नया पहचान पैदा करेगा सरकारी छेतर में शुबता बनी रहेगी दामपत्य जीवन बहुत अच्छा है पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम इस्पेंड करेंगे आज बच्चों का साथ रहेगा प्रोफेस्नल लाइफ में रिस्क लेना भारी पड़ेगा आज थोड़ा सा चीजों को टालने की आवशक्ता है बिचार करने की आवशक्ता है दामपत्य जीवन बता दिया तो अब लब लाइफ जान लीजिए यहाँ पर भी परिष्थतियां आपके पक्ष में हैं कोई रुकावट परेशानी नहीं होगी सबकुछ आपके लिए सहज और सुगम होगा स्वास्त के मामले में पेट और बैक की प्राबलम थोड़ा-थोड़ा सा परिशान करेगी लेकिन यह मीठा दर्द रहेगा तो टेंसन लेने क्या वशक्ता नहीं है प्रियोग क्या करना चाहिए कर आपकी राशिब्रिश्चिक है प्रियोग के तोर पर दाहिने हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने उपर छिड़काव करना है और क्या नहीं करना है दूसरों से जूठ नहीं बोलना है शुबरंग आपके लिए क्रीम भाग के प्रत्षत 666 धनुराशि पढ़ाई अच्छी चलेगी सिक्षा में सुधार होगा अवसर अच्छे मिलेंगे ब्यापार अच्छा चलेगा बिजनस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी प्राइबिट सेक्टर आपके लिए बहुत अंकूल है चिंताओं से मुक्ति दे रहा है सरकारी छेतर में परिस्थतियां आपके पक्ष में है गौर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत अंकूलता देगा प्रफेस्नल लाइफ में आज कुछ अच्छा करने का चांस मिल रहा है इसको आप कैच कर लिजेगा कोई दोस्त सामने आकर मदद की पेशकस करेगा अक्सेप्ट करिएगा दामपत जीवन अच्छा है पत्नी और बच्चों के बीच ताल मेल अच्छा बैठ जाएगा आज एक दूसरे के प्रती सहनुभूती भी रखेंगे लव लाइफ की स्थिती में आज सुधार आ सकता है किसी महिला मित्र की मदद से कुछ विशेश उपलब्धी होगी स्वास्त के मामले में पेट और कमरदर्द की शिकायत रहेगी क्या प्रियोग करना चाहिए ओम दुम्दुरगाये नमः इस खास मंत्र का जाब करियेगा क्या नहीं करना है जल्दी बाजी में कोई फैसला नहीं लेना है शुबरंग नीला भाग्य प्रत्षत उन्चास मकर राशिय समय अच्छा है आपके लिए पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे शिक्षा में लाभ होगा ब्यापार अच्छा चलेगा बिजनस की स्थिती को सुधार रहे है प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अन्कूल रहेगा किसी तरह की चिंता नहीं सरकारी छेत्र हर प्रकार की शुपता देगा हर प्रकार से आगे बढ़ेंगे प्रोफिस्नल लाइफ आपके लिए आज कुछ अच्छा करने की चाह पूरी कराएगा आज कुछ बड़ा कर भी सकते हैं दामपत्य जी उन अच्छा रहेगा बच्चों के साथ घुमने टहलने का कारक्रम बनेगा उनकी बात सुनने में आज अच्छा लगेगा लव लाइफ बहुत अंगूल है किसी तरह की चिंता नहीं आज लव लाइफ में शादी की चर्चा भी कर सकते हैं आप स्वास्थ के मामले में पेट और किट्नी की समस्या हो सकती है क्या प्रयोग करना चाहिए आज आज शिवलिंग पर शेहद चढ़ाना है पक्का से चढ़ा लिजेगा मंगलवार दिन है रुद्र का दिन है हरुआन रुद्रावतार तरत है कर लिजेगा स्वास्थ के मामले में बस ये समझ लिजे कि ये किया नहीं कि स्वस्थ हो गए क्या नहीं करना है आज बढ़ बोला पन नहीं दिखाना शुबरंग गुलाबी भाग्य प्रत्षत पच्पन कुम्भराशी सबसे पॉश्टि भविश्यमारी 31 मई प्रहाई अच्छी चलेगी सिक्षा में लाभ होगा रुके काम बन जाएंगे किसी तरह की रुकावट नहीं ब्यापार अच्छा चलेगा बिजनस को ले करके आप बहुत आगे बढ़ रहे हैं प्राइबट सेक्टर आपके लिए अनकूल रहेगा चिंताओं से मुक्ति देगा सरकारी छेत्र आप पर महरवान है गवर्मेंट सेक्टर की शुपता बनी रहेगी दामपत्त जीवन अच्छा रहेगा पत्नी के साथ अच्छा समय भी देगा एक दूसरे को सपोर्ड करेंगे लव लाइफ आपके लिए बहुत आलिशान है लव लाइफ में कुछ अच्छा करने की चाह भी पूरी कर रहे हैं स्वास्त के मामले में हर प्रकार की शुपता बनी रहेगी किसी तरह की दिक्कत नहीं है क्या प्रयोग करना चाहिए आज कुमराशी वालों को आज किसी जरूरत मंद को चावल कच्छा दान करिये क्या नहीं करना है जल्दी बाजी में फैसला नहीं लेना है लाल रंग शुभे क्यावन प्रिक्षत का भाग्यान तिम्राश मील 31 तारिक सबसे पॉजिटिब भविश्यवाणी पढ़नी में उचाठ से बाहर आ जाएंगे मतलब मन लगने लगेगा शिक्षा आपके लिए अलग तरह की पहचान बनाएगी शिक्षा में सब प्रकार से शुभता बरी हुई है ब्यापार अच्छा है रुके काम बन जाएंगे बिजनस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है प्राइविट सेक्टर आप पर आज महरबान रहेगा आज प्रमोशन की स्थिति बन सकती है बहुत प्रशन रहेंगे गवर्मन्ट सेक्टर वालों को महनत से नहीं भागना है आज फ़लब वर्क लोड जादा रहेगा प्रेशर पड़ेगा प्रफेशनल लाइफ आपके लिए अनकूलता देगा आज कुछ अच्छा करने की चाह पूरी करेंगे लव लाइफ बहुत शुब है हर प्रकार से आपके साथ जुड़ा रहेगा स्वास्थ के मामले में पेट और किटनी की समस्या बनी रहेगी क्या प्रियूग करना है आपको आज किसी जरुरत मंद को कोई मौसमी फल दे दीजेगा क्या नहीं करना है बेकार की चिद्धा नहीं करनी है शुबरंग सफेद भाग्य प्रस्थ सिस्टी बात कर लेते हैं आज के भाग्याक्षर की लेकिन बता दे कि आज आप हमसे बनारस में मिल सकते हैं कुण्टली दिखाने के लिए और कल पर सो अर्थात एक और दो जून को मुलाकात कर सकते हैं लखनों में समय ले लिजेगा अगर मिलना है तो मेश से लेकर मीन तक अब आई ये जानते हैं आज का भाग्याक्षर ये आपके शुब भाग्याक्षर है जिसको सादे चौक और कागच पर लिख कर रख लीजेगा और अपने साथ जोड़े रखिएगा आज की सक्सेंस की तीन चुटकी आटा सरसों के दो भूत तेल के साथ किसी पौधे के नीचे रख दीजेगा जिसका 31 मई को आज हैपी बर्थडे है उनको हर्दिक शुब कामना आए आयुश्मान भव आप सब के लिए शुब जनम दिन तीन लोगों को एक बार खाना खिला कर वस्त्र कादान करें और जिसकी आज मैरी जेनिवर्सरी है तीन लोगों को खाना खिला कर दो बच्चों की सिक्षा में मदद करना है आज के लिए इतना ही हमें अनुमत दीजेगा कल फिर आते हैं आपके लिए ताजगी से भरा सबसे पहुश्टि भविश्वारी लेकर थैंक यू सो मच नमस्कार शेरादे कन जड़ती है पहुश्टर कि उरना हाई